दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ में एक स्वीट्स की recipe लेके आई हूँ जो कि बनाने में भी बहुत आसान है और स्वादिष्ट भी बहुत है और ये झटपट बनकर तैयार हो जाती है। जिस तरह से दिख रही है ना, बिल्कुल एकदम मार्केट वाली। तो आप इसको है ना घर में सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे। इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है और कोई झंझट नहीं है और बिना गैस जलाए इस मिठाई को हम बनाएंगे। तो आप घर पर इसे कैसे बनाएं, तो चलिए हम देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमने एक कप कोकोनट पाउडर लिया है, एक कप हमने लिया है छोटे कप में मिल्क पाउडर, ड्राई फ्रूट्स लिए हैं बहुत सारे और उससे उससे आधा हमने चीनी ली है। चीनी हमें कम ही लेना है और हमें दूध लेना है इसको, इसका जो आटा तैयार करेंगे उसके लिए। तो सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे। उस मिक्सी के जार में हम कोकोनट पाउडर डालेंगे। आप घर की किसी भी कटोरी से नाप सकते हैं। आप बड़ी कटोरी कोकोनट पाउडर डाल सकते हैं, उससे हाफ आप मिल्क पाउडर डालिए और फिर चीनी डालकर मिक्सी को दो तीन बार चला लीजिए। मैंने ना इस पर इलायची डाला था, लेकिन आप ना इलायची को अलग से कूट कर या पीस कर डालिएगा। तो जो हमारे ड्राई फ्रूट्स है उसको आप बारीक बारीक काट लीजिए या कूट लीजिए, इसे बारीक करना है हमें। या जो चॉपर वाला आता है ना, जिसमें हम उसको डालकर अच्छे से चॉप कर लेते हैं, तो आप उसमें भी इसको डालकर कर सकते हैं। तो हम इसको अच्छी तरीके से बारीक कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से ले सकते हैं, आप जो भी खाना पसंद करते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो हमने पूरा जो मिक्सर है उसको पीस लिया है और पीस कर हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए मैंने इसमें ना इलायची अलग से डाला था तो वो खड़ी रह गई, इसलिए आप उसको अलग से इलायची पाउडर डालिएगा तो उससे ना स्वाद अच्छा आएगा और हमारी जो मिठाई है वो बहुत अच्छी बनेगी। इस recipe को आप किसी भी त्यौहार में या घर में कोई मेहमान आ रहे हैं अचानक और आप कुछ बनाना चाह रहे हैं तो इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसमें किसी भी प्रकार की झंझट नहीं है। तो हमें ना दूध इसमें डालना है, दूध हमें ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ एक दो चम्मच से ही दूध लगेगा, क्योंकि इसमें चीनी होती है ना और मिल्क पाउडर होता है तो वो आपस में इतनी जल्दी मिक्स हो जाते हैं कि गीला होने के चांस रहते हैं। और यहाँ पर मैंने ना कलर डाला है, तो आप ये नहीं, आपके पास में यहाँ पिंक कलर हो, रेड कलर हो या ग्रीन, कोई भी कलर आप घोल कर इसमें मिला दीजिए और फिर आप एक आटे का डो तैयार कर लीजिए। तो मैंने बताया ना सिर्फ चम्मच से ही डालिएगा तो बहुत ज़्यादा नहीं लगता है। और जो मैंने थोड़ा सा आ, मिक्सर बचाया था, मिश्रण बचाया था, उसमें हम उसको वाइट ही रहने देंगे क्योंकि दो कलर में हम लोग को इसको बनाना है। तो ये थोड़ा सा जो मैंने इसलिए ही लिया है, इसमें हम ड्राई फ्रूट्स मिलाएंगे। ड्राई फ्रूट्स मिलाएंगे जो स्टफिंग में हम मिठाई की डालेंगे। तो ये ड्राई फ्रूट्स वाली हमारी मिठाई है जो बनकर तैयार होगी। और सच मानिए आप इसको बना लीजिए किसी भी त्यौहार में या बर्थडे है या कोई भी फंक्शन हो, आप उसमें इसको बना लीजिए और आसान है। मेरे पास में बटर पेपर नहीं था तो मेरे पास में ना एक पनीर रखी थी, पॉलीथीन होती है जो हमारे पास में कड़ी वाली थोड़ी, तो आप उसको ले लीजिए, इसको क्लीन कर लीजिए और उस पर पूरा घी लगा लीजिए। और घी लगाने के बाद में ना उसको अच्छी तरीके से फैला लीजिए, जैसे हम ना रोटी बनाते हैं ना उस तरीके से हम इसको फैला लेंगे और फिर इसको हम चौकोन कर लेंगे, मतलब चौकोन शेप में कर लेंगे। और फिर जो हमने जो वाइट वाला मिश्रण रखा है उसको इसमें डालेंगे।
तो ये देखिए मैं बेलन की सहायता से इसको पन्नी में इसको अंदर कर लिया है मैंने, दोनों साइड से इसे पैक कर दिया है, जिससे वो बेलन में चिपके भी ना और बाहर भी ना आए। तो इसको हम थोड़ा सा मोटा रखेंगे और फिर इसके बाद में हम इसे लंबा करके ये जो हमारी ड्राई फ्रूट्स वाली स्टफिंग है इसको इसके बीच में डाल के और रोल कर देंगे, मतलब इसको गोल गोल घुमाकर इसको पूरी तरीके से रोल कर देंगे। फिर इसको हम किसी भी शेप में, चाहे आप राउंड कर लीजिए, चाहे इसको चौकोन करके फिर हम इसको काटेंगे। तो ये मिठाई बहुत अच्छी मैंने इसको बनाया और मतलब मैंने मतलब वीडियो बना के रखा और फिर मैंने सोचा कि यार मैं, मैंने शॉर्ट्स में तो पहले ही अपलोड कर दिया था, बट मेरा ये वाला फुल वीडियो रह गया था, तो मैंने आपसे कहा था कि मैं इसको ज़रूर आपसे शेयर करूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हम रोल कर लेंगे और ये आसानी से रोल हो जाती है, कोई टूटती नहीं है। और फिर इसको ऐसे रोल करने के बाद में हमें ना इसको पाँच दस मिनट फ्रिज में रख देंगे, जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी। उसके बाद में हम इसे काटेंगे। तो मेरे पास में सिल्वर पेपर रखा है, तो मैं ना सिल्वर पेपर का जो वर्क है वो भी इसमें लगा दूँगी, जिससे हमारी मिठाई एकदम मार्केट वाली लगेगी और लगेगा नहीं कि ये मिठाई आपने घर में बनाई है। और ये मैंने ना दिवाली के दिन ही बनाया इसको और ये बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई है। तो आप इसको मतलब किसी भी तीज त्यौहार में बना लीजिए और ये झटपट बन के तैयार होती है और बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। मतलब मैं वीडियो बना रही हूँ तो मुझे मतलब दिखाने में लग रहा है, बट आप खुद से बनाएंगे ना तो बहुत आसानी से जल्दी से फट से बन जाएगा। तो देखिए सिल्वर वर्क है, इसको हम है ना इसमें अच्छी तरीके से लगा लेंगे और फिर हम मिठाई को रख देंगे सेट होने के लिए। तो ये देखिए ये सिल्वर वर्क मैंने इसको चारों तरफ लगा दिया है, फ्रिज में रख दिया था। फ्रिज में मैंने इसको लगभग 10 मिनट रखा। 10 मिनट बाद ये अच्छी तरीके से सेट हो गई। तो सबसे पहले कटिंग करने के लिए मैं इसका कॉर्नर निकालूंगी, तो क्योंकि एकदम किनारे में ड्राई फ्रूट्स उतने नहीं आए होंगे। और फिर मैं इसको आपको काट के दिखाऊंगी कि ये कितनी आसानी से मतलब कट कर और इतनी सॉफ्ट जो अंदर के ड्राई फ्रूट्स हैं और मतलब जो उसका स्वाद है बहुत अच्छा आता है। जैसे कोकोनट पसंद है तो वो इस स्वीट्स को बिल्कुल घर पर बना सकते हैं। तो दिख रही है ना एकदम मार्केट वाली। अगर इसमें और दूसरे कलर आप डाल के बनाएंगे तो ये और अच्छी लगेगी और ये झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। कोई ज़्यादा इसमें समय नहीं है, बस थोड़ी सी मेहनत तो लगती ही है, बट मतलब आसानी से बन जाती है। और मतलब ये ऐसी recipe नहीं है कि जो बिगड़ जाए, मतलब ये आप बिल्कुल आसानी से बना लेंगे। और मेरे पास में ना मिठाई का बॉक्स रखा हुआ था तो मैंने उसमें इसमें डाल दिया है। तो आप देखिए इसको देखकर आप कह सकते हैं कि ये आपने घर में बनाई है। हाँ, इसको आपने घर में बनाई है और आसानी से आप भी बना पाएंगे। तो चैनल में अगर आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइए अगर आप ट्राई कर रहे हैं तो कब ट्राई करने वाले हैं। और ये recipe हमारी बनकर तैयार है, तो उसे किसी भी त्यौहार में बनाकर आप खाइए। स्वादिष्ट मिठाई हमारी घर में बनकर तैयार है, जो कि मिल्क पाउडर, कोकोनट पाउडर और चीनी से सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बनी है। और हमने इसमें डाले हैं बहुत सारे healthy dry fruits. Bye bye.